Hello and welcome back to my channel. Goa में हमारा ये सेकेंड वीक है और ग्रोसरी सारा लगभग ख़त्म हो गया था, तो हमने डिसाइड किया Grocery shopping करने का। ये ग्रोसरी शॉप जो है एक तरह से सुपरमार्केट है जो कि बहुत पास में है और ज़रूरत की सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाती हैं, बर्तन से लेकर खाने का सारा सामान, cold drinks, ice cream, frozen items, everything जो भी आपको चाहिए। तो हम लोग यहाँ पे आए हैं शॉपिंग करने के लिए, आइए हमारे साथ शॉपिंग कीजिए। तो सबसे पहले आ गए हम लोग इधर कॉफ़ी और ड्रिंक्स के सेक्शन में। यहाँ पे कुछ आइस कॉफ़ी रखा हुआ था जिसका टेस्ट काफ़ी अच्छा है। ये फोर्टी रुपीज़ का पैकेट होता है, ऑल्दो थोड़ा महंगा पड़ता है बट चूँकि मीठा कम होता है तो ये हमें काफ़ी पसंद है। फिर कोल्ड ड्रिंक्स चूँकि हम लोग अवॉइड कर रहे हैं तो कोल्ड ड्रिंक हमने नहीं ख़रीदा। फ्रोज़न आइटम्स में भी प्रोसेस्ड आइटम अवॉइड करते हैं, हमने फ्रेश चिकन ख़रीदा है जो अभी रखा हुआ है और बना रहे हैं। लेकिन मुझे प्रॉन खाना था तो प्रॉन वाले सेक्शन में देखा, लेकिन जिस वैरायटी का प्रॉन चाहिए था वो नहीं था। और आईटीसी का जो प्रॉन वाला पैकेट मिल रहा था वो काफ़ी महंगा था, टू ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का था और उसमें क्वांटिटी काफ़ी कम होती है, तो इसलिए हमने वो नहीं ख़रीदा। ट्राई करेंगे कि यहाँ का फ़िश मार्केट सुबह नौ बजे लगता है, तो वहाँ पे जा कर के एक दिन आपको ले चलेंगे वहाँ पे। वहाँ पे सारे सी फूड और जितने भी सी के फिशेस वगैरह हैं ना वहाँ पे मिलते हैं सुबह सुबह, तो आपको एक दिन वहाँ पे ले चलेंगे। अब यहाँ पे आ गए हम लोग फ़िश स्नैक्स के सेक्शन में। देखिए फ़िश बोल रही थी तो फ़िश निकल रहा है मुँह से। स्नैक्स में बिस्किट हमें बहुत पसंद है चाय के साथ खाना, और पार्ले जी अगर दिख जाए तो बचपन की याद ताज़ा हो जाती है। जो बचपन का आपका टेस्ट होता है ना मन में, वो अगर आपको वापस से मिलता है ना तो बहुत अच्छा लगता है खाने में। फिर ये टाइगर बिस्किट भी जो है ना, इसका भी कॉफ़ी वाला टेस्ट मुझे बहुत पसंद है। तो मैरी, पार्ले जी, टाइगर बिस्किट्स, इस तरह के आइटम्स हमने ले लिए। चाय के साथ जनरली हम लोग खाते हैं, ऑल्दो मीठा नहीं खाना चाहिए बट क्या करें, कभी-कभी खाना पड़ता है। फिर मैं कुछ नमकीन लेना चाहती थी बट ये नमकीन मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। फाइनली हमने एक हल्दीराम वाला भुजिया लिया, जो नमकीन होता है। और ये सारी शॉपिंग करके हम लोग आ गए। बिल ज़्यादा नहीं बना था और बिल देख के ये समझ में आता है ना कि अगर आप हेल्दी खाना खाना चाहते हैं ना तो ज़्यादा महंगा नहीं होता है। अक्सर क्या होता है ना कि हम लोग जब फैंसी आइटम्स की तरफ जाते हैं ना तभी बिल हमारा बढ़ता है। ये सारी चीज़ें अंडर ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ आ गई हैं और इसमें ऑलमोस्ट सारा ही आइटम आ गया है, एक राइस को छोड़ करके। राइस चूँकि हम लोग पहले ही ला चुके थे। और ये मैंने मिनट मिल्क एम टी आर लिया था, इसका वीडियो में मैं डाल चुकी हूँ, आप चेक कीजिएगा रिव्यू कि कैसा इसका टेस्ट है। क्यूट सा बॉटल था वो जो सॉस का, मुझे बहुत अच्छा लगा। एट्टी रुपीज़ में तीन मिल रहा था तो मैंने ले लिया। और ये सारी चीज़ें लिए, देखिए कुछ यिप्पी, कुछ स्नैक्स लिए हैं रात में खाने वगैरह के लिए। तो ओवरऑल यहाँ पे चीज़ें महंगी नहीं हैं और लोग भी बहुत अच्छे हैं, सब्जियाँ भी सस्ती हैं, मुझे तो दिल्ली से कम ही यहाँ पे लग रहा है। और दाल वगैरह सब ले लिया हम लोग, अच्छे से खाना बना के खा रहे हैं। तो अगर आपको कोई भी चाहिए होगा इन्फॉर्मेशन की, अगर आप रहना चाहते हैं बाहर में अपने घर से दूर जा कर के वेकेशन स्टेकेशन एंजॉय करना चाहते हैं तो क्या कॉस्ट पड़ता है, हम लोग गोवा में रह रहे हैं तो उसका क्या कॉस्ट पड़ रहा है, ऐसा कोई भी क्वेश्चन आपको पूछना हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये जैम वगैरह भी हमने लिया, ओवरऑल प्राइसेस ज़्यादा नहीं लगे और ये हमारा नेक्स्ट टू वीक का ग्रोसरी है। ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें मेरा चैनल। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.